नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल पर बड़ी खबरें लेकर आए हैं, जहां पर जानेंगे राहुल गांधी को लेकर सुप्रीम कोर्ट से आ रही है बड़ी खबर। याचिकाकर्ता को लगाई गई है कड़ी फटकार। दूसरी तरफ पूर्व गृह मंत्री ने दिया अपना इस्तीफा बीजेपी से। बड़ा यहाँ पे झटका बीजेपी को जोरदार तरीके से लगा है महाराष्ट्र चुनाव से पहले। वहीं जानेंगे फैजाबाद सीट पर आई है सीएम योगी की पहली बड़ी प्रतिक्रिया। इसी प्रकार की तमाम बेहद बड़ी खबरें दोस्तों ताजा न्यूज इस वीडियो में शामिल की गई हैं। आप लोग साथ में बने रहिए, इन खबरों को एक एक करके आगे जानते हैं। वहीं दोस्तों, अगर आप भी मानते हैं राहुल गांधी की लोकप्रियता बढ़ी है, विपक्ष मजबूत है, लोकतंत्र की रक्षा हो रही है, तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिएगा जय हिंद जय भारत। बीजेपी में मंथन और चिंतन का दौर जारी है। फैजाबाद सीट हारे बीजेपी की हुई किरकिरी। अब यहाँ पे हम फैजाबाद सीट कैसे हार गए, बीजेपी की बैठक में सीएम योगी का सवाल सुन्न सन्न रह गए नेता। जी हाँ, सीएम योगी आदित्यनाथ के एक सवाल से सन्नाटा सा छा गया बैठक में, किसी ने कोई जवाब नहीं दिया, सभी विधायक चुप रहे। योगी आदित्यनाथ ने फिर अपना सवाल दोहराया। इस बार अयोध्या से बीजेपी के विधायक ने जवाब दिया। उन्होंने कहा, मेरी विधानसभा में बीजेपी से समाजवादी पार्टी आगे रही। फैजाबाद लोकसभा क्षेत्र के दूसरे विधायक ने कहा कि पार्टी उम्मीदवार के खिलाफ माहौल बन गया था। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इन दिनों समीक्षा बैठक कर रहे हैं। देख सकते हैं खराब प्रदर्शन रहा, खास तौर से अयोध्या हारने के बाद बीजेपी की चौतरफा किरकिरी हुई। राम मंदिर का उद्घाटन कराया गया था, जल्द से जल्द चुनाव से पहले चुनावी फायदा हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। ऊपर से बीजेपी को जोरदार झटके लगे अलग और किरकिरी हुई वो अलग। जाते हैं या कोर्ट मार्शल बुलाऊं, राहुल गांधी के खिलाफ याचिका डालने वाले वकील पर भड़के सुप्रीम कोर्ट के जज। सुप्रीम कोर्ट ने कांग्रेस नेता की लोकसभा सदस्यता को बहाली को चुनौती देने वाली याचिका दायर करने वाले लखनऊ के वकील को कड़ी फटकार लगाई। कोर्ट ने उन पर लगाए गए जुर्माने को वापस लेने से भी इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने इसी साल जनवरी में उनकी अर्जी खारिज करते हुए एक लाख रुपए का भारी जुर्माना लगाया था। इसके बाद वकील ने दोबारा सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था और अपने जुर्माने को वापस लेने का अनुरोध किया था। जस्टिस बी आर गवई ने मंगलवार को मामले की सुनवाई करते हुए न सिर्फ जुर्माना वापसी से इनकार कर दिया, बल्कि वो वकील पर बुरी तरह भड़क गए। इस सुनवाई के दौरान कोर्ट रूम में माहौल ऐसा बिगड़ा कि जस्टिस गवई ने वकील को सख्त लहजे में चेतावनी दी। रिपोर्ट के मुताबिक जस्टिस गवई ने वकील से दो टूक कहा कि अगर इसके बाद आपने एक भी शब्द बोला तो हम आपके खिलाफ अदालत की अवमानना का मामला दर्ज करेंगे। आपको यहाँ पे इस प्रकार की याचिका नहीं दायर करनी चाहिए थी।
देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे वकील को जबरदस्त फटकार लगाई। यहाँ तक जज ने कह दिया कि आप बाहर जा रहे हैं, अदालत से या नहीं, कोर्ट मार्शल बुलाऊं। राहुल गांधी के खिलाफ याचिका डालने पहुँचे थे, लेकिन खुद ही अब एक लाख का जुर्माना भरेंगे। ये दोस्तों अपडेट निकल के आई है, अगली खबर की तरफ चलते हैं। सात राज्यों की तेरह विधानसभा सीटों पर दोस्तों उपचुनाव हो रहे हैं आज। एनडीए और इंडिया गठबंधन में कड़ी टक्कर। आप सभी दोस्तों को बताते चलें, देश के अलग अलग राज्यों की तेरह विधानसभा सीटों पर आज यहाँ पे उपचुनाव हो रहे हैं। जिन सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं उनमें से कुछ सीटें तो लोकसभा चुनाव के बाद खाली हुई। दरअसल कई विधायकों ने सांसदीय चुनाव में हिस्सा लेने के लिए विधायकी छोड़ी थी, लिहाजा वह विधानसभा सीटें खाली हुई। कुछ के निधन के बाद वहीं यहाँ पे उपचुनाव कराया जा रहा है। दोस्तों बिहार की एक, एमपी की एक, उत्तराखंड दो, पंजाब एक, बंगाल की चार, तमिलनाडु की एक, हिमाचल की तीन सीटों पर मतदान होना है और इन सीटों पर उपचुनाव का नोटिफिकेशन 14 जून को जारी हुआ था। आपको दोस्तों बताते चलें, आज वोटिंग हो रही है और नतीजे 13 जुलाई को आएँगे। चार राज्यों में दोस्तों विधानसभा चुनाव होने हैं, उससे पहले बीजेपी को तगड़ा झटका महाराष्ट्र में लगा। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी को तगड़ा झटका लगा है। पूर्व गृह राज्य मंत्री यहाँ पे बीजेपी को अलविदा बोल चुके हैं। माधव किन्हालकर ने यहाँ पे बीजेपी छोड़ने का ऐलान किया है। अपना इस्तीफा उन्होंने बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले को भेजा है। देख सकते हैं यहाँ पे ये बीजेपी के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। महाविकास अघाड़ी के नेता दोस्तों पहले ही इशारा कर चुके हैं कि अभी बीजेपी में ये तो शुरुआत है, आगे आने वाले समय में बीजेपी में और भी बड़े इस्तीफे देखने को मिलेंगे। एनडीए में हलबली मची है। आपको बताते चलें, एक तरफ शिंदे गुट, अजीत पवार गुट भी यहाँ पे खलबली से जूझ रहे हैं और बड़ा राजनीतिक उलटफेर होने के पूरे आसार हैं। महाराष्ट्र में इस बार इंडिया गठबंधन की लहर चल रही है दोस्तों। ये यहाँ पे कई नेताओं का कहना है महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी को एक के बाद एक बड़े झटके लग रहे हैं। प्रधानमंत्री को कर रहे हैं लोग सोशल मीडिया पर ट्रोल। जी हां, रूस पहुँचे प्रधानमंत्री ने दिया वहां भाषण और जिसके बाद अब यहां पे देश में लोगों में है गुस्सा। विनोद कापड़ी इन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा, विदेश जाकर देश का अपमान करना तो कोई मोदी से सीखे, और वो भी प्रधानमंत्री के पद पर रहते हुए। इनके हिसाब से 2014 से पहले भारत का कोई अस्तित्व ही नहीं था, भारत तो कुछ था ही नहीं। देख सकते हैं इस पूरे मामले पर ट्रोल किए जा रहे हैं। वहीं कांग्रेस ने नरेंद्र मोदी सरकार के एक महीने का रिपोर्ट कार्ड जारी किया जिसमें सरकार विफल साबित हुई। जम्मू कश्मीर में तीन आतंकी हमलों में आठ सैनिक और दस नागरिक शहीद हो गए। जलपाईगुड़ी में रेल हादसा, नीट में धांधली, paper leak, UGC NET paper leak, CSIR NET परीक्षा स्थगित, नीट पीजी परीक्षा स्थगित, आटा दाल दूध महँगा हुआ, टोल टैक्स पंद्रह प्रतिशत बढ़ा, रुपए में ऐतिहासिक गिरावट, बेरोजगारी ने आठ महीने का रिकॉर्ड तोड़ा, मणिपुर अब भी जल रहा, सीएनजी का दाम बढ़ा, लेकिन नरेंद्र मोदी को कोई फर्क नहीं पड़ा। यहाँ पे कांग्रेस पार्टी ने जबरदस्त तरीके से प्रधानमंत्री को घेरा है। वहीं बीजेपी यूपी के मंत्री का विवादित बयान, बोले दाल सौ रुपए किलो से ज्यादा कहीं नहीं है, यह कहना है सूर्य प्रताप शाही का। ये उत्तर प्रदेश की बीजेपी सरकार के कृषि मंत्री हैं। और इस पूरे मामले पर सुप्रिया श्रीनेत कांग्रेस की प्रवक्ता और नेता, इन्होंने ट्वीट किया, लिखा लगता है पिछले दस साल से किसी किराने की दुकान पर मंत्री जी गए नहीं हैं। यहाँ पे देख सकते हैं जबरदस्त तरीके से बीजेपी बैकफुट पे आ गई है और यहाँ पे लगातार घिरती जा रही है। बीजेपी सांसद ने खोल दी है अपनी ही सरकार की पोल, बीजेपी और सरकार को लिया निशाने पर। बीजेपी और मोदी सरकार दलित विरोधी, ये बात खुद बीजेपी के वरिष्ठ नेता और सात बार के सांसद रमेश चंदप्पा जिगाजिनागी ने कही है। रमेश चंदप्पा दलित समुदाय से आते हैं। दोस्तों, मोदी सरकार में मंत्री न बनाए जाने से दुखी होकर उन्होंने कहा कि मुझे तमाम लोग कह रहे हैं कि बीजेपी दलित विरोधी है। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार की कैबिनेट में सारे अपर कास्ट के लोग भरे हुए हैं, क्या दलितों ने बीजेपी को समर्थन नहीं दिया? मैं इससे बहुत दुखी हूं। देख सकते हैं बीजेपी के सात बार के सांसद ने ये बड़ी बात कही, अपनी ही सरकार पर सवाल उठाए हैं और यहाँ पे बड़ा आरोप लगाया कि इनकी कैबिनेट में सभी अपर कास्ट के लोग हैं, दलितों को कोई यहाँ पे भागीदारी नहीं दी गई है कैबिनेट में। ये यहाँ पे बीजेपी के सात बार के सांसद ने आरोप लगाए। दोस्तों, दिन भर की बड़ी खबरें थीं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ भी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।